इस परकार के आते थे बुशेz प्लास्टिक के, इनको आपको कसना होता था, इसको लगाने के लिए आपको ये बुश है, ये दरूरी चाहिए होता था, जो जिसके अंदर जाके इसे पर्टिकुलर, इसके चीक सामने आके अंदर से, और इसको फिरम कसते थे और ये बड़े पूरा लॉक हो जाएगा इस तरीके से लॉक होता था इसमें परिशानी क्या दि इसको आपको ध्यान दसना होता था कि ठीक ये इसी जगह आकर बेटे इसका जो होल है ये विल्कुल ठीक इसके सामने आना चाहिए अगर आपने इदर भूमा तिया पीछे रह गया या आगर रह गया तो ये ठीक जगह से नहीं बैठता था इसको चेंज करके कमपणी ने ये वाले बुशिस लॉंच किये हैं इन बुशिस की खातियत ये है कि आपको ये वाले लो प्लिवी तरीके से चली आएगी थोड़ी लेकर राद इस तरफ से जाएगी सीट इस तरफ से लगेगी और राड इदर लगी हुई होगी ये आप इसको बैठाएंगे तो ये बैठ जाएगा इसके अंदर इसको बैठाके डारेक बैठाना है इसको इस तरीके से, जब आप इसको कसेंगे, तो आप देखेंगे कि ये रोट धीरे-धीरे करके बहार निकलने लग जाएगी, यानि कि बुष पीछे की तरफ सरक राय इदिवारी तरफ सरक कहुआ जाएगा, पाउस का तो पाउस, पाउस नहीं चाहिए उड़। अधियर बाहरी तरफ खिश्टा चलाया रहा है इसका मतलब है लेकिन जब इसको सीट पर लगा होगे तो यह आपस में एक दूसरे को खिंचेंगे और फुल टाइट हो जाएंगे इसको लगाना जादा आसान है इसके टूटने का चांसे भी काम है ऐसे आप देखिए अंधरी तरफ थ्रेट ताइप की दिखेंगे यह आपको हम इसको कर घूमाते हैं तो यह त्राव तरफ जो गूंती है यह तरट बहार निकलके आ गई है हैं जो बापस की तरफ खोलेंगे तो यह तो यह तेखी पूरे अपनी जागा जाकर बैट गई गई जही कसना शुरू करेंगे सबसे पहले तो यह बाहर निकलेगी वह बाहर निकल के फिर यह चार तरफ घुमने शुरू करेंगी जो राट को खिशना शुरू कर देती है अपनी तरफ